तो अच्छ पीडिया तो डॉब्राइनर फ्राइट के बाद आती है नू लाइन्स लॉब हमारे इसकी बद सेकंड साइन्टिस्ट जाते हैं जिन्हों ने एलेमेंट्स पर वर्किंग की तो तो 1864 से 1869 तक Newland हमारे एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने एलेमेंट्स पर वर्किंग की 1864 से 1869 तक इन्होंने वर्किंग थी इनका ताइम पिरियड था अच्छा Newland जो थे वह बहुत डिफरेंट साइंटिस्ट थे मींस सीरियस साइंटिस्ट नहीं थे थोड़े से फन प्लस म्यूजिक वाले थे यह समझे के फन प्लस म्यूजिक प्लस केमिस्ट्री फन था जभी तो म्यूजिक थी और और केमिस्ट्री भी इनको बहुत पसं थी इनोंने क्या किया म्यूजिक और केमिस्ट्री को दोनों को आपस में मिला दिया वह सही है जी तो इनोंने कहा कि जैसे कि हर त्यॉन में आपको पता होगा कि कोई भी लेंग्वीच हो चाहे वो इंग्लिश हो अम उर्थू हो चानींज हो यापनीज हो कोई भी सुग वो तो उसकी 7 ही टून्स होती है, कितनी होती है, मैं साइट पर आपको सम्झाने के नहीं, उनकी 7 ही टून्स होती है, और होता यह है कि वो 7 टून्स जो होती है, और उसमें जो एक टून आती है, वो उस 7 की रिपिटेशन होती है, for example, हाप लोग जैसे कि हम बहुत रिलेटेड हैं हिंदी मुविज वगएरा से, तो we know it very well कि सारे गामा पादा निसा, सही है, तो इसमें ये 7 टून्स में, जो 8 टून आती है, ये रिपिटेशन ऑफ फर्स आ जाती है, मैं लिखके भी आपको एक दफा बता जाती हूं, हाव, तो स्टून्स न्यू लैंड ने क्या पढ़ा, इन्होंने बोला कि जो 8 टून्स होती है, जो music की 8 टून्स होती है, जिसे octave कहते है, music की 8 टून्स को, उसकी arrangement को octave कहते है, तो इन्होंने क्या कहा, मैं आपको example दिखा जहूं, जैसे सारे गामा पादानी, तो इन्होंने कहा, कि जो 7 टून होती है, जिस तरह वो 1st की repetition, 8 टून जो हम वह सौरी , जो आपकी सेवं थ होती है वह रिपमेटी sharan हो गहती है आपकी एट जो है वो फर्स्ट यून ही बनती है सही है तो इन्होंने क्या किया इन्होंने उस वक जितने पर शुब्स कोख जो हैं इन्होंने उन सारे अन्मेंस को उक्तिव बनाई और और किस तरह इंज किया एक यह विक पॉंट आता है ऐसे दूनी नहां अपनी मरजी से लीथियम पहले लिख दिया पर बैलियम इन्होंने क्या किया कोई ना कोई रूल तो चाहिए कोई ना कोई ज इन्होंने काफी जो है रिसर्च की और उसके बाद इन्होंने क्या किया on the basis of their increasing atomic waste इन्होंने क्या किया on the basis of their increasing atomic waste इन्होंने elements को arrange कर लिया कि अगर lithium के बाद barrium आ रहे है for example तो यह अपने increasing means कि यहांपे सबसे कम number वाला element सबसे कम number वाला atomic weight आएगा पिर उसके बाद पिर उसके बाद आइस्ता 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 यहांपे atomic weight वह increase होते जाएगा सबसे एक point यह भी आगया तो newland ने कुछ इस तरह कार्बन बाज़ है elements को distrurar किया lithium berylium carbon nitrogen oxygen oh sorry तो स्टूद्ट्स newland ने कुछ इस तरह elements पो आरेंज किया जैसे के लीथियम, बेरीलियम, बॉरॉन, कार्बन, नाइट्रोजिन, ओक्सिजन, फ्लोरीम अब फ्लोरीम के बाद आप लोग सोच रहे होंगे के मैं हाँ सोडियम क्यों लिख रही हूं नियॉन आना चाहिए था अब क्लोरीम के बाद आप लोग सोच रहे होंगे का आगन आगन भी इसलिये नहीं क्योंकि नोबिल डैसे डिसकवर में होंगे कल्सियम and sorry potassium and calcium तो उन्होंने on the basis of increasing atomic masses उन्होंने जो है elements को discovered किया तो उन्होंने का हा जिस तरह कि music का 8 tune जो है वो first की repetition होती है इसी तरह elements की जो elements का जो atomic weight है उसकी base पर जो है जो है atomic weight जो है इनका increase होगा और इन्होंने सबसे most important बात जी के जैसे के आप lithium से 8 count करिया 1 2 3 4 5 6 7 तो अब lithium और sodium means जो 8 होगा lithium और sodium जो जैसे के sodium आ रहा है lithium का 8 तो यह होगा repetition of इसकी जो physical properties होगी chemical properties होगी तो इसकी similar होगी आपकी first element से तो इनकी असल point यह था इनकी बात में जैसे कि हम अगर यहां से count कर ले 1 2 3 4 5 6 7 तो अब हमारा 8 जो आ रहा है होगा magnesium हो जाएगा तो magnesium तो बैडिलियम की और magnesium की properties बिल्कुल सेम आएंगी क्योंकि first element की repetition होता है तो इस base पर इनकोंने elements को discover कि on the basis of atomic masses atomic weight sorry और उसके बाद इनकोंने एक पॉइंट और बात आया कि repetition जो कि इससे पहले आना चाहिए था कि 8th element जो होगा repetition of the first होगा every 8th element is the repetition of the first of the first element तो इससे दो में पॉइंट सागा है जो तो इससे दो में पॉइंट सागा है जो so students what is Newland's law so basically Newland's law is the law of octaves law of octaves and it states that it states that every element every sorry every 8th 8 number 8 every 8th element is the repetition of the physical and chemical properties of the first element so basically this is the law this is the law of Newland and this is the main purpose of law which provides के हर 8th element जो है वो फॉर्स्ट आलिमिंट का repetition होगी फिजिकल और केमिकल पॉपटीज में लाइक दो लौ ओ फॉक्ति जैसे के और कहा जाता है इसलिए इनकी लौ को लौ फॉक्तिफ कहा गया क्योंकि इनोंने म्यूजिक के जो लौ अक्तिफ उस पे इनोंने बेस करके अपनी Newland's law of octave बनाई on the basis of increasing atomic weight जो आइछे तरह इसलिए लौbut लाओ तरह इसलिए ten I will show you some merits तो स्टूडेंस देख लेते हैं न्यू लेंज क्या थे 1864 से 1869 तक में इन्हों है डिस्कुर्वरी की लॉफ ऑक्टेव्स की ओक्टेव्स जो के म्यूजिक की 8 टून्स होती है और इन्होंने कहा के जैसे हमने एक्जाम्पल ली सारे गामा पाधानी पाधानी के बाद साह आता की है इसको ऐसे ऊकिष्व होती है वख रेपीटेशन होती है सही हैं जी ऊंहोंने क्या किया है इंक्रीजिंग अन्द बेसे250 आपके बेसे में की बेस्ट कर शेच कीरिंड से जा सब्सक्राइब आम से जा सब्सक्रामीट से जा 1 डाम से जा मैं एट-itelien ki first element sa similar होंगी सही जैसिके लुनने कहось कोई भी हो एवरी एट-विंट अप बैदिलियम से start कर ले यह आप burn-se smart कर ले ही कहीं से भी Start कर ले आपका पहली आएल है गाइए वो डिपिटीशन वह होगा उसकी desicl chemical properties आपके first element की for yourself तो आपको पर देखिए का अब देखिए गा सिलिकोन और कारबन की जो है प्रपर्टी जो है वह काफी हद तक सेम होगी तो इनकी इनकी लॉज हो थी वह इन दो में पॉइंट्स पर बेस करती थी लेकिन स्टुदिंस इनके मॉडल का एक बहुत बड़ा ग्रॉबेक था और व और उसके अलावा इनका जो मॉडल था वो लाइटर एलिमेंट्स की वजह से ज्यादा फेमिस थी क्योंकि नोबल गैस्ट जो है उसके अलावा इन्होंने बहुत अच्छा जो है इंपोर्टेंट पॉंसेप्ट दिया अपने मॉडल के जरिए पनी नौ फॉक्टेव के जरि जुए डी को जकुछ देखिले तहीं इस प्रियोडिषेंटी तो स्टुदेंस मॉडस प्रियोडिषेंटी तो प्रियोडिषेंटी इस दा डिपटेशन औफ फिजीकल एंद केमीकल प्र पॉपर्टी आफ्टर रिट्स एंटर इसका मतलब कुछ ऐसा हुआ जैसे कि आपिस को दिख ले एक six interval के बाद इनकी similar properties आती हैं तो periodicity इससे कहते हैं लेकिन अभी periodicity की definition खतम नहीं हुई periodicity इसे भी कहते हैं और periodicity definition हम कह सकते हैं extend हो जाती है according to the some according to some cases exceptional cases according to exceptional cases जैसे के पहले मैं आपको definition बताती हूं then I will explain तो the definition is periodicity is the gradual periodicity is the gradual increase in the physical and chemical properties of elements after fixed intervals तो हम इसी example को एक दफ और ले लेते हैं means के इसकी physical properties कुछ भी ले ले के यहां से यहां तक यह सिमिलेर थी लेगन जब यह यहां से यहां और यहां से यहां तक for example यह example लेते हैं जैसे के हम इसकी electronic configuration sorry valency ले लेते हैं जैसे कि sodium lithium sodium और potassium के valency one होती है तो यह इसकी similar आ गई इस तरह हम example यहां पर कर लेते हैं beryllium magnesium में समझें के यहां पर atomic radius यहां से यहां बड़ा यहां से यहां बड़ा तो periodicity इसे कहते हैं periodicity क्या होती है मैं एक दफाँ यहां definition भी write down करते हूं इसको पिर एक दफाँ और discuss कर लेते हैं so students i have written periodicity definition here so what is periodicity sab se pehle newland give us the concept of periodicity which is very important he said it is the repetition of physical and chemical properties of element after fixed interval and i have discussed ke what is mean by fixed interval and repetition किस तरह हो रही है physical or chemical properties की जैसे के sodium or lithium की properties similar आ रही है somehow और उसके बाद आ जाती है कहीं कहीं इसकी definition vary होती है which is according to the condition exceptional cases we can say and it is it is the gradual increase in the physical and chemical properties of elements after fixed interval same उसी करा मैंने आपको calcium और मेगनेशम के बेच में दिखाया था बैरी दिन मेगनेशम और कैल्शम में ए फॉर एग्जेंपल हम जैसे suppose कर लेते हैं atomic radius जो है वो चेंज होता जा रहा है अभी तक हमने डॉप राइनर स्प्राइट करी थी उसमें भी कुछ लगर की भी मेरिट थी success थी और कुछ फिलियर्स थी तो इनकी success क्याती सबसे पहले इसकाश करने जा है कि नियू लैंड ने क्या-क्या positive working की positive थी पूरा model ही positive था लेकिन कहीं कहीं है इनकी जह है demerit था कहां पर यह problem created ही है पहले हम merit को discuss करेंगे तो first of all सबसे most important point यह आता है he gives the concept of periodicity he give us the concept of periodicity as you know concept of periodicity is very important and मैंने explain भी कर दिया है के what is periodicity and second thing we arrange animals in order of increasing atomic weights that has similar physical and chemical properties इन्होंने दूश्रा काम यह किया था पहला मतलब यह नहोंने increasing atomic weights on the basis of increasing atomic weights elements को discover किया सहीजी और कहा कि इनकी elements की properties physical और chemical सेम आएगी यह point भी इनका correct था और इन्होंने periodicity भी हमें discover करती कैम लिए तसोर्ण के साफागे अगा दो अधिके मेरी ते मेरी जा रामका इनका पहला पहला नहीं रियाथ हमें अन्होंने आनके चेसंट मतल्क इमया उफ्यरों और आपनर चाना इनका यए था यह ता on बैलियम बेदी लेलियम पर वरोन पर कार्वन कर्वारोण पर नाइट्रोजन पर आपशीजन पर फ्लोरीन पर फ्लोरीन के बाद नोबील गेस इस करद होई तो यहां पर आगह जूम दो नियोनि चान नाइट थी एव्री एख यूरेन अीएफ अहलें ट्रेट्रेशन अगू इस तरह इनकी law fail हो गई लेकिन अगर आप ये भी कह सकते हैं law of octet की जगा हम इसको law of non b या कुछ इस तरह भी कह सकते थे nine भी कह सकते but the thing is कि उसके बाद जब इसको हम इस तरह वो नाम जेंज कर देते अगर law की law उनकी सही चल रही थी but the thing is कि उसके बाद heavier elements भी इसकोवर हुए जब heavier elements discover हुए discovery of तो इनकी इनकी law जो है वो कैल्शम तक ही चल सकी और आगे जो है ये law जो है वरत नहीं हो सका every eight element is the reputation of first element every eight element is the reputation of physical and chemical properties of first element ये law नहीं हो सकी heavier element पे heavier element discovered and law can not work cannot work तो बहुत बड़ी scientist थे new land लेकिन इनका model ये नहीं कह सकते के बिलकुल fail हो गया इनका model last में fail तो हुआ लेकिन ये भी बहुत बड़ी success थे हमारी science के लिए इस पर इन्हें जो है इनको इसके बावजू जारसी बात दिस्कवरी वाइटिंग तो की थी तो इनको इसकी discovery पे medal भी मिला Royal Society of London से so hopefully आपको मेरा lecture कसंद आया होगा कोई भी इससे related question